हाई फ्रेंड्स बेलकम बैक पेश खजाना पर एक बार फिर से आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है तो सांतियों आज हम लेकर आएं आपके लिए एक बहुती सुपर हेल्दी और टेस्टी रेस्पी मोरिंगा यानि सहजन की सबजी यह बहुती हेल्दी और कई प्रिकार स हमारे लिए उपयोगी होती है सहजन की सब्जी कोपोसित जच्चवच्चा यानि मां और बच्चे को खाने की सला हमारी गावर्वर्मेंट के दौरा दी जाती है और कई परकार से अभियान चलाकर जो जच्चवच्च्चा हैं खुत प्पोसित उनके लिए इस सब्जी को कराया जाता है यानि सेज़ और मुरिंगा को प्लद कराया जाता है यह बहुत ही टेस्टी होती है और आज हम इसको एक बहुत ही अलग तरीके से और बहुत ही हेल्दी बनाने वाले हैं तो इसके लिए यहां मैंने 500 ग्राम मुरिंगा की फलियां ले ली हैं और इनको छोटे- तेल मैंने ले लिया है और इस तेल को अच्छे से गर्म कर लिया है जब तेल अच्छे से गर्म हो जाए इसमें राई और जीरा का हम तड़का लगा देंगे साथ में तू छोटे से टुकडे दालचीनी के थोड़ा सा छबीला एक चक्रपूल और लॉंग इलाइची और जा कि सब्जी है इसका फ्लेवर एक अलगी तरीके का बनेगा तो इस प्रकार से हमने जो भी खड़े मसाले थे उनको कड़ाई में डालकर इनको थोड़ा अच्छे से चर्मच की सायथा से चटका लेंगे आप चाहें तो चक्रफूल छबीला इनको बाहर भी निकाल सकते हैं औ अब इसमें डाल देंगे हम आठ से दस लेस्टन की कलियां बारी कटी हुई और तो से तीन हरी मिर्च के बारी कटी हुए टुकड़े और इनको अच्छे से फ्राई कर लेंगी जब हमारी लेस्टन अच्छे से गूल्डन ब्राउन हो जाईगी तो हम अपनी प्याज बारी क हो जाए अच्छे से गल जाए इसके लिए हम पे में यहीं पर फोड़ा से नमक और यहीं थोड़ा सा हौम निट गरम मसाला मैंने इसमें प्याज के साथ कर दीया है हमारी प्याज अच्छे से खुंचुकी है इसक貰ल ब्राउन कलर हो गया है और अब यहाँ पर मैंने हल्द पाउडर दनिया पाउडर और लाल मिर्च का जो भूल बना कर रेडी किया था वो भी अपने इस तड़के में डाल दिया और अब इसको हम मसाले को अच्छे से पकाएंगे थोड़ा सा अध्रक भी मैंने यहाँ पर किसनी से किसकर डाल दिया है अध्रक को बाद में ही डालें अब इसका अच्छा फिलेवर बनता है तो मेरा मसाला अब रेडी है अब इसको हम थोड़ा थोड़ा पानी खरकर अच्छे से खुझ भूगाने तक भूनेंगे जब तक कि मसाला हमारा तेल ना छोड़ने लगे और यहीं पर अब इसमें मैंने ये एक चम्मच फैंटा ना होने लगे नहीं तो दही आपका फट सकता है चलाती हुए दही को मसाले में अच्छे से मिक्स कर लेंगे जब तक कि इस तूरे मसाले में अच्छा सा बॉयल नहीं आ जाए तो यह हमारे मसाले में अच्छा बॉयल आ गया है और यहां पर मैंने थोड़ी सी कस्दूरी मै ती यहां पर ने मसाले में एट कर दी है और अब चलाते हुए इस मसाले को हम करीब 8-10 मिट तक भूनेंगे तो इसका एक अलगी फिलेवर हमारी जो मुरिंगा की सबजी है उसमें आएगा इस भीच थोड़ा थोड़ा पानी आप इसमें डालते रहें मसाला कडाई में चिपक की संबावना बनी रही तो देखिए सांति हमारा मसाला बहुत अच्छे से बुन गया है वे मसाले में तेल छोड़ दिया है यहीं पर मैंने कुछ इसमें फोया बड़ी भी डाल दी है जो की प्रोटीन से परपूर होती है तो आज हम यह जो मोरिंगा की सबजी बना रहे हैं मसाला मेरा रेडी हो गया था और अब इसमें मैं अपनी बोरिंगा की फलियां जो कटी हुई थी वो एड़ कर दूँगा और अच्छे से मसाले में कुछ मच की साहता से मिक्स कर देंगे चलाते हुए देखिए कितनी अच्छी हमारी जो पुरिंगा की गिरेवी है वो दिख करें वैसे मुरिंगा या थोड़ा रसीला बनाएं तो ज्यादा वैतर होता है कि इसका पानी बहुत टेस्टी लगता है और अब हम यहां पर इसको 10 मिट के लिए डखकर पका लेंगे तो मेरी मुरिंगा की सबजी 10 मिट के बाद में बिल्कुल रेडी है और यहां पर एक च चाला है आप कमेंट करकर बता सकते बता दें तो मैं इसकी लिंक डिस्कुप्शन में डाल दूंगा तो साथी हो हमारी बुरिंगा की सुपर टेस्टी सबजी बिल्कुल बनकर तैयारे वीडियो आपको कैसी लगी प्लीज लाइक कमेंट करकर जरूर बताएं और चैनल को क्राइब जरूर का